कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं मन्मिंदर और मेरे चैनल पे आप सबी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है पोन मुवीज बनाने के मामले में मुंबई पुलिस ने क्राइम ब्रांच की मदद से बालीवूड एक्टर शिल्पाशेटी के पती और बिजनेस में राज कुंदरा को लास्ट नैट ग्रिफ्तार किया था और आज मंगलवार को उन्हें कोर्ट में पेश किया गया जहां से उ और पुलिस ने रेयन थारप को भी मुंबई के नेरूल इलाके से गिरिफ्तार किया था इस मामले में मैं आपको बता दों कि सबसे बड़ा अपडेट यह है कि पुलिस एक्टर शिल्पाशेटी से भी पूछताश कर सकती है और क्योंकि अधिकतर बिजनेस के मामलों में पत की जल्दी समन बेज सकती है क्राइम ब्रांच की प्रापर्टी सेल ने शमा करें क्राइम ब्रांच की प्रापर्टी सेल ने मंबई के एक अग्यात शक्स और मिडलिस्ट के एक पोर्ण माफिया के बीच में कुछ कॉल एक्शेंज करके इंट्रसेप्ट किया है और इस समय य वे वेक्ति अमेरिकी नागरिक है और कुछ लड़कियों के बयान भी दर्स किये गए हैं लड़कियों ने ये खुलासा किया है कि वे एक इंटरेशनल पॉनग्राफी रैकेट के शिकंजे में थी उनके लोग लड़कियों को ब्लैक मिल करके जबर्दस्ती उनसे फिल्मों में काम करवाते थे और फिल्मों में काम करने से पहले उनसे एक ब्लैक स्टॉम पेपर पे सैंड कराये जाते थे एक और बात ये है कि मुंबई पॉलिस कमिशनर हीमंद नागराले का ये कहना है कि राजकुंद्रा इस मामले में प्रमुख साजिश करता है और उनके खिलाफ पूजश की जा रही है इसे पहले राजकुंद्रा को क्राइम ब्राज ने पूजश सेविए बुलाया था और क्राइम प्राइश की प्रोपर्टी शैल् ने उनसे पूजश की हलाकि गरिफतारी के बाद पुलिस ने पुन मामले का खूला सा किया इस मामले में अब कुंदर समेद 11 लोग अभी तक अरेस्ट किया जा चुके हैं यह अरेस्टिंग जो है लास्ट नाइट ही हुई है और पूछतास के लिए मुंबई के भायकला स्थित क्राइम ब्राज दफ्तर उनको गुलाया गया था इसके बाद सुमबार रात करीब 11 बजे 2 घंटे की पूछतास के बाद राजकुंद्रा को क्राइम ब्राज के अधिकारियों ने अरेस्ट किया मुंबई क्राइम ब्राज के एकॉर्डिंग राज के खिलाब इसी साल फरवडी में केस दर्स किया गया था और राजकुंद्रा ने पॉर्ण फिल्म इंडेस्ट्री में आठ से दस करोड वहीं, कैंडिन नाम के एक अपनी मना आई, फिल्मों में वीडियो के, फिल्मों को वीडियो जो भी उनके शूटिंग होती थी, वो वी ट्रासफर के जरीए उनने भेज दिया जाता था, मैं आपको बतातूं कि वी ट्रासफर अमुहान जो उसका यूज कहा जाता है, वो सेफ फाइल जो है, वी ट्रासफर के जरीए उनने भेज़ते रहे, मुंबई पुलिस ने फरवरी में एक्टरस गहना मशिष्ट सहीत आठ लोगों को गरिफतार किया था, उसी के बाद से तीन और लोगों की गरिफतारी होई थी, इस पूरे मामले में दो F.I.R. दर्श की गई, और ये कहा जा रहा है कि कतित तोर पे एक्टरस को अश्लील फिल्म के लिए नियूर सीन शूट करने के लिए मजबूर करने के आरोग में पुलिस ने ये कारवाई की है, खुल मिला के इसको अगर इन वान लाइन कहें, तो अकुंद्रा जो है, वो पॉन वीडियो बनाते थ ये बात तब सामने आई थी, जब शूट की गई फिल्मों को पैड मुबाइल एप्लिकेशन पर रिलीस किया गया था, इसके बाद पुलिस ने हाली में मामने से जुड़े दे एक और शक उमेश कामंत को गृफ्तार किया था, कामंत की गृफ्तारी के बाद पुलिस को एक बड़ी लीड मिली और उसी के बाद राजकुंद्रा का जो इससे करक्षन है वो सामने आया था, दोस्तों तिलाल इतना ही और मैं फिर मिलूंगी आपको किसी और नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जैहिन, जैभारत!